अन्नदाताओं के आंदोलन का आज तेईसवां दिन है। कृषि कानून को लेकर जहां केंद्र सरकार सड़क से लेकर कोर्ट तक घिरी हुई है, नए कृषि कानून पर सरकार और अन्नदाता दोनों में से कोई झुकने को तैयार नहीं है। आंदोलनकारियों ने साफ कर दिया है कि पूरा कानून वापस हो, लेकिन सरकार कानून वापस लेने को तैयार नहीं है। कृषि मंत्री Narendra Singh Tomar ने अन्नदाताओं के नाम एक चिट्ठी लिखा है, तो क्या कुछ लिखा है इस चिट्ठी में, इस रिपोर्ट में देखिए।
मोदी सरकार के कृषि कानूनों का विरोध कर रहे अन्नदाताओं के विरोध प्रदर्शन का आज तेईसवां दिन है। एक तरफ दिल्ली में कड़ाके की ठंड पड़ रही है तो दूसरी तरफ अन्नदाता अपनी मांगों को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं। आज इसी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में भी तीसरे दिन की सुनवाई होनी है। सभी की नजरें आज की सुनवाई पर टिकी हुई हैं कि कोर्ट इस पर क्या निर्णय सुनाता है। पिछली सुनवाई में सर्वोच्च अदालत ने कहा है कि वो किसानों का पक्ष जाने बिना कोई निर्णय नहीं लेंगे। ऐसे में अभी सरकार और किसानों के बीच कमेटी बनाने पर कोई निर्णय नहीं हुआ। हालाँकि सुनवाई के दौरान अदालत ने कुछ सख्त टिप्पणी भी की, जिसमें प्रदर्शन को किसानों का हक बताया, लेकिन इससे किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अदालत ने सरकार को सलाह भी दी कि वो कुछ वक्त के लिए कानूनों को होल्ड रखने पर विचार करे। तो दूसरी ओर शाम होते होते सरकार अन्नदाताओं के नाम से आठ पन्ने की चिट्ठी लेकर चली आई। चिट्ठी को लेकर कृषक संगठनों का कहना था कि सरकार की चिट्ठी में कोई नई बात नहीं लिखी गई थी। अब तक सरकार जो कहती आई थी उन्हीं बातों को सरकार चिट्ठी के माध्यम से फिर कह रही है। कृषकों ने सरकार पर आरोप लगाया कि सरकार हमारे आंदोलन को तोड़ना चाहती है, हम तो बस इतना कह रहे हैं कि आप कानून वापस ले लो, हम चले जाएँगे। आपको बता दें कि इससे पहले सरकार और आंदोलनकारियों के बीच छह दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला है। DB Live की रिपोर्ट।